नमस्कार, Apka Akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूँ pradeepsingh। पंजाब में लुधियाना में टाइम्स नाउ नवभारत की महिला पत्रकार bhawanakishore, फोटो जर्नलिस्ट मृत्युंजय कुमार और उसके अलावा ड्राइवर, टैक्सी ड्राइवर जो परविंदर सिंह थे जो कार चला रहे थे, उनको अदालत से ज़मानत मिल गई, इंटरिम बेल मिल गई। लेकिन बात ये नहीं कि उनको बेल मिल गई, बात यह है कि उनकी गिरफ्तारी क्यों हुई। पहली बात, bhawanakishore के खिलाफ एस सी एस टी एक्ट लगाने की कोशिश हुई। बाकी दो लोगों का अपराध क्या था? तो हाईकोर्ट में मामला गया तो हाईकोर्ट ने कहा कि जो ड्राइवर था उसके खिलाफ जिन धाराओं में केस एफआईआर दर्ज हुई थी वो बेलेबल हैं। तीनों के मामले में बेलेबल ऑफेंस था और थाने से ही इनको ज़मानत मिल जानी चाहिए थी। पुलिस इनको ड्यूटी मजिस्ट्रेट के पास ले गई, ड्यूटी मजिस्ट्रेट ने रिमांड पर भेज दिया, उसके बाद स्पेशल कोर्ट ले जाया गया, स्पेशल कोर्ट ने इनको जुडिशल कस्टडी में भेज दिया। किसी ने ये देखने की ज़रूरत नहीं समझी कि किन धाराओं में इन पर आरोप लगाए गए हैं, एफआईआर दर्ज हुई है। सभी धाराएँ बेलेबल थीं। तमाम नियमों का उल्लंघन किया पंजाब की पुलिस ने। हाईकोर्ट ने कहा कि ये मामला बनता ही नहीं है। खासतौर से जिक्र किया मृत्युंजय कुमार का, जो पैसेंजर की तरह गाड़ी में बैठे थे, उनका कोई किसी दृष्टि से कोई अपराध नहीं था। bhawanakishore के खिलाफ अपराध बनाया गया, कहा गया कि वो उतरी गाड़ी से और जिस, अ, ई रिक्शा से टक्कर हुई थी उसमें जो महिलाएँ बैठी थीं उनको जाति सूचक शब्दों से गाली दी। अब आप कल्पना कीजिए कि आप किसी शहर में जा रहे हो, अनजान शहर में जा रहे हो, वहाँ अगर आपकी गाड़ी से कोई टक्कर हो जाए, मान लीजिए, हालाँकि मामला ये था कि उस ई रिक्शा ने टक्कर मारी इनकी गाड़ी को, जिस और ये सब कुछ प्रायोजित था। क्यों प्रायोजित था? क्योंकि टाइम्स नाउ नवभारत शीश महल का भंडाफोड़ कर रहा था। arvindkejriwal का जो मुख्यमंत्री आवास है दिल्ली में, उसमें जो खर्च हुआ है, जिस तरह से पब्लिक मनी का दुरुपयोग हुआ है, 45 करोड़, अब ये फिगर जो है धीरे-धीरे कुछ लोग कह रहे हैं पहुंच रही है 171 करोड़ तक। अब उसमें कितनी सच्चाई है नहीं मालूम कि कितने करोड़ खर्च हुए, लेकिन जो कुछ हुआ है, जो खर्च हुआ है सरकारी कागज़ पर है, उससे तो कोई डिनाई नहीं कर सकता। तो हाई कोर्ट ने कहा कि इनको थाने में क्यों रखा गया रात भर? इनको थाने में रखा गया। और सबसे शर्मनाक बात, bhawanakishore को वॉशरूम जाने के लिए कहा गया कि आप दरवाज़ा बाथरूम का खुला रखेंगी। किसी महिला से इस तरह की बात करना, इस तरह की बात के लिए मजबूर करना, इससे बड़ा अपमान और क्या हो सकता है। लेकिन ये सब पुलिस ने किया, पंजाब की पुलिस ने किया। सवाल यह है किसके इशारे पर? मुझे सुनकर बड़ा आश्चर्य हुआ, अचंभा हुआ कि दिल्ली सरकार की मंत्री आतिशी ने कहा कि कोई कानून से ऊपर नहीं है। बिल्कुल सही बात है, कोई कानून से ऊपर नहीं है। आपके मुख्यमंत्री भी कानून से ऊपर नहीं है, आपके दो मंत्री जो थे वो जेल में हैं, वो भी कानून से ऊपर नहीं है, जिनको रात दिन बचाने की कोशिश करते हैं। एक महिला होकर किसी महिला के खिलाफ इस तरह की पुलिस कार्रवाई का समर्थन कैसे कर सकती? इसके लिए कुछ खास किस्म की जो है वो बेशर्मी की ज़रूरत होती है, बहुत मोटी खाल की ज़रूरत होती है। ज़्यादा से ज़्यादा अगर बहुत दबाव था उनके ऊपर तो चुप रह जाती। कम से कम इसका पुलिस ने जो एक्शन लिया उसका समर्थन नहीं करना चाहिए था, ख़ासतौर से जब हाई कोर्ट ने ये टिप्पणी की ये ये मामला जो है वो पूरी तरह से ये मुकदमा, ये ये मामला बनता ही नहीं। तीनों को जो है इंटरिम बेल दी 22 मई तक के लिए और निचली अदालत में रेगुलर बेल के लिए अप्लाई करने को कहा है। 22 तारीख को हाई कोर्ट इस बात की भी सुनवाई करेगा कि इस एफआईआर को क्वैश किया जाए या नहीं। तो कुल मिलाकर आप देखिए, ये आम आदमी पार्टी का और arvindkejriwal का नया चेहरा उभर कर आया। वैसे नया नहीं है, लेकिन इस हद तक जा सकते हैं ये जानते हुए कि देश में कानून है, देश में अदालत है, देश में जनभावना है। ये सब जानते हुए किसी रिपोर्टर को, किसी अखबार के रिपोर्टर को, टीवी चैनल के रिपोर्टर को इसलिए प्रताड़ित किया जाए, उसके खिलाफ झूठा केस बनाने की कोशिश की जाए कि उसने आपके खिलाफ कोई खबर लिखी है, चलाई है, दिखाई है। ये है arvindkejriwal का असली चेहरा। जो ह्यूमन राइट्स की बात करते नहीं थकते, उनमें से किसी की आवाज़ नहीं निकली इस मुद्दे पर। ये और ज़्यादा शर्मनाक बात है। क्योंकि मामला एक चैनल का था, इसलिए दूसरे चैनल के लोग भी नहीं बोल रहे, अखबारों के लोग नहीं बोल रहे। पत्रकारों की एकता दिखाई देनी चाहिए थी इस मुद्दे पर, क्योंकि आज एक चैनल के साथ हो रहा है, कल दूसरे के साथ होगा, कल तीसरे अखबार के साथ होगा। अगर आप अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता चाहते हैं, प्रेस की आज़ादी चाहते हैं, तो इसके खिलाफ बोलना पड़ेगा, खड़े होना पड़ेगा। सरकार की निरंकुशता कैसी होती है, इसका उदाहरण है पंजाब में 5 मई को जो कुछ हुआ, और उन पुलिस वालों के खिलाफ जिन पुलिस वालों ने इस पूरी घटना को अंजाम दिया, जिस तरह से एक के बाद एक नियम का उल्लंघन किया। सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन के बावजूद अंधेरे के बाद, सूर्यास्त के बाद किसी महिला को गिरफ्तार किया गया। रात में आठ पचपन पर गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तारी के बाद तुरंत उनके परिवार को फ़ोन किया जाना चाहिए था, सूचना दी जानी चाहिए थी। रात में दस बजकर इकतालीस मिनट पर सूचना दी गई। उनको जेल भेजने की बजाय उनको थाने में रखा गया शनिवार दोपहर तक। किस कानून के तहत, किस नियम के तहत, इसको बताने वाला कोई नहीं। पंजाब और हरियाणा कोर्ट में इसकी सुनवाई सोमवार को शुरू हुई। सोमवार को पंजाब के एडवोकेट जनरल आए सरकार के और अपनी पुलिस के बचाव में, लेकिन दूसरे दिन वो गायब हो गए। उनको समझ में आ गया कि हाईकोर्ट किस तरह की टिप्पणी करने वाला है, किस तरह से वो प्रताड़ित करने वाला है। इसकी वजह से वो कोर्ट में दिखाई नहीं दिए। पुलिस के पास कोई जवाब नहीं था कि उसने ऐसा क्यों किया। जो पुलिस की ओर से वकील पेश हुए उन्होंने माना कि ये गलत हुआ, लेकिन आपने आम आदमी पार्टी, arvindkejriwal, भगवंत सिंह मान, उनके मंत्रियों, उनकी पार्टी के पदाधिकारियों, किसी के मुंह से कोई बयान सुना क्या? अगर आपने नहीं कराया था तो आप आगे बढ़कर बोलते कि ये गलत हो गया, ये नहीं होना चाहिए था, कुछ अति उत्साही पुलिस वालों ने ऐसा कर दिया, ये पुलिस वालों ने गलती की है, इनके खिलाफ एक्शन होगा। ऐसी कोई बात नहीं कही। ये आपकी चुप्पी बताती है कि इसके पीछे कहीं ना कहीं आपका गलत इरादा था, इसके पीछे कहीं ना कहीं कोई साजिश थी। ये अनायास नहीं हो गया। तो इसके पीछे जो जो लोग थे, इस षड्यंत्र में मैं कह रहा हूँ जो लोग शामिल थे, उनका पर्दाफाश होना बहुत ज़रूरी है। उनका नाम सामने आना चाहिए कि किसके इशारे पर हुआ, क्यों कराया गया। क्यों का तो स्पष्ट है, क्योंकि अगर आप हमको एक्सपोज करेंगे तो हम आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं, यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन गैर कानूनी तरीके से भी हम आपको परेशान कर सकते हैं, ये कैसे ठीक हो सकता है? अगर कानून सबके लिए बराबर है तो उन पुलिस वालों के लिए कानून क्या बराबर नहीं है? उन पुलिस वालों ने जो कानूनी व्यवस्था है उसका पालन क्यों नहीं किया? उन पुलिस वालों ने जो जो पुलिस का स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है उसका पालन क्यों नहीं किया? और अगर नहीं किया तो किसके इशारे पर? और अगर अपनी मर्जी से किया तो उनके खिलाफ क्या एक्शन हुआ? पाँच तारीख को ये घटना हुई है और आज दस तारीख है। पाँच दिन हो गए इसको, अभी तक किसी पुलिस वाले के खिलाफ कोई एक्शन नहीं हुआ है। इसका मतलब पुलिस वाले अपने आप उन्होंने ये सब नहीं किया, उनको कहीं से निर्देश मिला हुआ था। अभी तक मुख्यमंत्री चाहे पंजाब के हों चाहे दिल्ली के हों, उनकी ओर से कोई बयान नहीं आया है।
सवाल यह है कि हाई कोर्ट की इस टिप्पणी के बाद क्या भगवंत सिंह मान पंजाब के मुख्यमंत्री और दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक arvindkejriwal माफ़ी मांगेंगे उस महिला पत्रकार से, उस फोटो जर्नलिस्ट से और उस ड्राइवर परमिंदर सिंह से? कसूर क्या था उनका? क्यों उनको चार दिन जेल में रखा गया? किस वजह से? हाईकोर्ट ने कहा कि उनकी उनकी जो निजी स्वतंत्रता है उसका हनन हुआ है, उनके मानवाधिकार का हनन हुआ है, और इस पर जो है सरकार, दो दो सरकारें चुप्पी साधे हुए हैं। क्यों arvindkejriwal जो दिन रात ये बोलते रहते हैं कि जांच एजेंसियों का, पुलिस का दुरुपयोग हो रहा है, पॉलिटिकल वेंडेटा चल रहा है, वो खुद वही काम क्यों कर रहे हैं जिसका आरोप लगाते हैं? और जरा भी जो है उनको संकोच नहीं होता है। जो कुछ उनकी पंजाब की सरकार ने किया, पंजाब की पुलिस ने किया, वो पूरी तरह से एक्सपोज हो गया। इसके पीछे पॉलिटिकल मंशा थी। ये कोई सामान्य हरकत नहीं थी पुलिस की, सामान्य कार्रवाई नहीं थी। कब होता है कि एक इलेक्ट्रिक रिक्शा से किसी गाड़ी की हल्की सी टक्कर हो जाए और पुलिस तुरंत पहुंच जाए, तुरंत एक्शन ले ले, गिरफ्तारी हो जाए? ऐसा राम राज्य तो पंजाब में नहीं है। पंजाब में कानून व्यवस्था की हालत जितनी खराब है उसको देखते हुए ये तो बिल्कुल आश्चर्यजनक लगता है कि इतनी तत्पर प-, पंजाब की पुलिस कैसे हो गई। दिन दहाड़े बम ब्लास्ट हो रहे हैं, दिन दहाड़े हत्याएं हो रही हैं, पुलिस कुछ नहीं कर पा रही है। लेकिन एक छोटी सी दुर्घटना जो देखने से लगता है कि प्रायोजित थी, लेकिन मान लीजिए कि प्रायोजित नहीं थी, ये स्वाभाविक रूप से दुर्घटना हुई, तब भी उसमें इतना बड़ा कदम उठाना कि भाई अगर रैश ड्राइविंग का केस था तो ड्राइवर के खिलाफ एक्शन हो सकता था, एफआईआर हो सकती थी, बाकी दो लोगों के खिलाफ क्यों हुई? तो ये सारे सवाल हैं जिनका arvindkejriwal से लोग जवाब चाहते हैं। क्या फिर मैं सवाल उठा रहा हूं कि क्या arvindkejriwal लोगों से माफ़ी मांगेंगे? क्या वो स्वीकार करेंगे कि उनकी सरकार जो पंजाब में है उसकी पुलिस ने गलत किया? क्या वो ये संकेत दे रहे हैं देश को कि अगर उनके पास ऐसे राज्य आए जहां पुलिस हाथ में होगी तो यही होगा पत्रकारों के साथ, फिर आम आदमी के साथ क्या होगा, फिर विरोध की आवाज़ उठाने वालों के साथ क्या होगा? ये उन सब लोगों को सचेत हो जाना चाहिए जो डेमोक्रेसी में विरोध का अधिकार चाहते हैं। arvindkejriwal के राज में विरोध का कोई अधिकार नहीं है। जो विरोध करेगा उसका वही हश्र होगा जो bhawanakishore का हुआ, मृत्युंजय कुमार का हुआ और परमिंदर का। परमिंदर तो विरोध की आवाज़ में भी कहीं शामिल नहीं है, उसकी तो कहीं से कोई जो है गलती ही नहीं है, लेकिन गेहूं के साथ घुन भी पिसा। तो इस तरह की घटना मुझे, मुझे लगता है कि ये एक फिट केस था जब सुप्रीम कोर्ट को सुओ मोटो कॉग्निजेंस लेना चाहिए था।
एक उदाहरण पेश करना चाहिए था कि जो हुआ भविष्य में किसी भावना के साथ ऐसा ना हो, भविष्य में किसी मृत्युंजय कुमार, किसी परमिंदर के साथ ऐसा ना हो, उनके मानवाधिकार का इस तरह से सरेआम हनन ना हो। और अगर वो पुलिस वाले जो इसके लिए जिम्मेदार हैं उनको सज़ा नहीं मिलती तो आप मानकर चलिए कि ये बहुत ही बुरी प्रथा, बहुत ही बुरी परंपरा और बहुत ही बुरी आने वाली स्थिति के लिए हमको तैयार रहना चाहिए। जिस तरह का सन्नाटा है उससे लगता नहीं कि आम आदमी पार्टी की ओर से इस तरह का कोई बयान आएगा कि ये गलत हुआ। गलत को गलत कहने की भी हिम्मत नहीं आम आदमी पार्टी जुटा पा रही है, क्योंकि मन में चोर है। लेकिन जनता है, ये सब कुछ देखती है। जनता सब कुछ देख रही है, सबका हिसाब कर रही है। और वो जब हिसाब करती है तब समझ में आता है कि हमने क्या-क्या गलती की है, लेकिन तब तक समय निकल चुका होता है। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।